हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत बढ़िया होंगे। मैं KR Saini, KR education पर सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं NOC के रिगार्डिंग। जी हाँ दोस्तों, कोई भाई अगर गवर्नमेंट या सेमी गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर कार्यरत होता है तो उसको किसी दूसरे एग्जाम के लिए, गवर्नमेंट एग्जाम के लिए अनुमति लेनी पड़ती है अपने कंसर्न डिपार्टमेंट से। तो उसके रिगार्डिंग इस वीडियो में बात करने वाले हैं और NOC में किन लोगों को BOND देना होगा। साथ ही दोस्तों, जब आप NOC के लिए आवेदन करते हो, परीक्षा में बैठने के लिए अनुमति मांगते हो, तो वहां से आपका जो डिविजनल हेडक्वार्टर होता है वहां से एक लेटर भी जारी होता है जिसमें आपका नाम भी होता है और आपने कौन से एग्जाम के लिए अनुमति चाहिए, वो सारी कुछ चीजें यहाँ पे मेंशन होती है। जैसा कि मैं जयपुर डिवीजन से भी कुछ लेटर यहाँ पे जारी हुए हैं, वो भी आप सभी लोगों को दिखाऊंगा। तो क्या आपने अभी तक NOC के लिए आवेदन कर दिया, नहीं किया तो आप लोगों के साथ में क्या होगा, आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, सारा कुछ में बात करेंगे। साथ ही एक भाई ने पूछा था कि CCTC के जो होते हैं वो एग्जाम के माध्यम से, डिपार्टमेंट एग्जाम के थ्रू कहाँ तक प्रमोशन ले सकते हैं railway के अंदर। अब देखिए, सबसे पहले दोस्तों आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा, जो भी भाई लोग railway के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और रीजनिंग और मैथ के लिए आप स्क्रीन पर जो बुक दिख रही है पिनेकल पब्लिकेशन की, इनको आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आप खुद से इनको फॉलो करते हैं तो नब्बे दिन के आप अंदर जो है आप इन बुक्स को तैयार कर सकते हैं, कंप्लीट कर सकते हैं सारा कुछ सिलेबस। अब देखिए, मैं आपको मैथमेटिक्स वाली बुक का इंडेक्स दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपकी जो है यहाँ पे पर्सनालिटी रहेगी, उसके कंसेप्ट रहेंगे, इससे रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। उसके बाद में नंबर सिस्टम के जितने भी क्वेश्चन है, railway के जितने भी विभिन्न विभिन्न एग्जाम में आए हुए वो सारे यहाँ पे दिए हुए हैं। इधर डे बाय डे टारगेट आपका दिया हुआ है। अगर डे बाय डे टारगेट आप इस बुक में जो दिया रखा है वो फॉलो करते हो तो नब्बे दिन के अंदर आपकी दोनों बुक कंप्लीट हो जाती है। तो एनटीपीसी ग्रुप डी या जो एग्जाम अभी दूर है इनका, या फिर जो कोई railway की तैयारी करने बिगिनर है, उनके लिए बुक काफ़ी शानदार है, इनको आप प्रेफर कर सकते हैं। इसके अलावा साइंस के लिए भी ऐसी कैसी बुक है, सभी बुक ऑनलाइन ऑफलाइन किसी माध्यम से बाय कर सकते हैं। ऑनलाइन बाय करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको CCTC का बताता हूँ कि CCTC का जो प्रमोशन है वो कहाँ तक जा सकता है। जैसे कि CCTC की भर्ती आपकी लेवल टू पे, लेवल थ्री की पोस्ट है और टेन प्लस टू के अंदर अभी वैकेंसी आई है एनटीपीसी के तहत। तो यहाँ से देखिए दोस्तों, दो हज़ार ग्रेड में आपकी भर्ती होगी और आपका बयालीस सौ ग्रेड जो है तीन चार साल में यहाँ पे मिल जाएगा। मैक्सिमम आप मान के चले तो पाँच साल, पाँच छः साल में सभी को जो है बयालीस सौ ग्रेड मिल जाता है। और तो रेगुलर प्रमोशन से आप यहाँ पे बयालीस सौ, छियालीस सौ, अड़तालीस सौ, चौवन सौ तक यहाँ पे जा सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आप जो है यहाँ से एग्जाम देके स्टेशन मास्टर बन सकते हो, train मैनेजर बन सकते हो, और भी जो चीफ लो असिस्टेंट होते हैं वो बन सकते हो, और डब्ल्यू एम आई बन सकते हो, आपका जेड I T instructor बन सकते हो। कई तरह की वैकेंसीज आती है डिपार्टमेंट कोटे के थ्रू। और गजेटेड पोस्ट पे आपको जाना है तो यहाँ से ए सी एम आप बन सकते हो। ए सी एम के लिए बयालीस सौ ग्रेड के अंदर आपकी तीन साल की सर्विस कंपलसरी होती है। उसके बाद में डिपार्टमेंट एग्जाम के थ्रू ए सी एम बन सकते हो। ए सी एम से फिर आप बिना एग्जाम दिए डी सी एम और बिना एग्जाम दिए सीनियर डी सी एम तक पहुंच सकते हो। तो ऐसे में यहाँ पे प्रमोशन हो सकते होते हैं। और इनके प्रमोशन के रिगार्डिंग मैंने ऑलरेडी सेपरेट वीडियो बना रखे हैं, जो भाई देख, नहीं देखे हैं वो जाके देख सकते हैं। अब मैं जो है NOC की जो है लेटर यहाँ पे जारी हुआ है वो आपको दिखा देता हूँ किस तरह से NOC के लेटर जारी किए जाते हैं। देखिए दोस्तों, स्क्रीन पे आप एक लेटर देख पा रहे होंगे और ये लेटर जो है जब आप NOC के लिए यानी परीक्षा में बैठने के लिए अनुमति मांगते हो अपने, जैसे कोई मैं सपोज उदाहरण के लिए बताता हूँ, कोई पॉइंट्समैन है या फिर स्टेशन मास्टर है जिन्होंने एग्जाम एनटीपीसी वगैरह के फॉर्म डालने हैं और एग्जाम के लिए अनुमति चाहने हैं, तो वो यहाँ पे अपना जो है निर्धारित फॉर्मेट होता है उसमें एप्लीकेशन देंगे कि हम इस इस एग्जाम के लिए अपीयर होना चाहते हैं तो हमें एग्जाम में बैठने की अनुमति प्रदान करें या फिर NOC देने की कृपा करें। तो यहाँ पे अपन देंगे और दो कॉपी में अपन देते हैं, एक कॉपी आप अपने पास में रख लेते हो। सीनियर डीपीओ के नाम से ये एप्लीकेशन लिखी जाती है। अब डिवीजन क्या करता है, डिवीजन फिर जो है आपकी एक लिस्ट जारी करता है कि किन किन लोगों के जो है यहाँ पे NOC के लिए जो है आवेदन आ रखे हैं और उनका पूरी लिस्ट यहाँ पे जारी करते हैं और कौन से एग्जाम के लिए इन्होंने NOC मांगी है। जैसे कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये आपका फाइल नंबर हो गया और आपका अलवर और जयपुर का हो गया और विषय है परीक्षाओं में बैठने की अनुमति के क्रम में कर्मचारियों का आवेदन पत्र, यानी आवेदन जो है कर्मचारियों ने बीस नौ दो हज़ार चौबीस से दस दस दो हज़ार चौबीस यानी इस डेट के बीच में जिन लोगों ने आवेदन किया उनका ही ये लेटर जारी किया गया, क्योंकि अलग अलग डेट में जैसे कि दस बीस दिन की जो डेट होती है, बीस बीस दिन का यहाँ पे अलग अलग डेट पे जारी किया जाता है कि ये दस पंद्रह दिन हो गए, दस पंद्रह दिन में जितने भी आवेदन है उनकी जो है डिवीजन की तरफ से लिस्ट जारी कर दी गई। देखिए श्री राकेश कुमार शर्मा जी एक नंबर पर, इन्होंने ये क्या अभी वर्तमान में ट्रैक मशीन में है, S S C T M C J P के अधीन है, ये किसके अधीन है, S S C T M, और अभी टेक्नीशियन सेकंड है ट्रैक मशीन के अंदर। इन्होंने जो है मांगी थी अनुमति कौन से एग्जाम के लिए, सी ई टी के लिए, जो राजस्थान में एग्जाम होता है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट, उसके लिए अनुमति मांगी थी। और तरुण कासलीवाल है, ये जो है आपके जेई है पीआईजी में, और इन्होंने railway रिक्रूटमेंट बोर्ड अजमेर द्वारा आयोजित विज्ञापन संख्या सी एन तीन ओब्लिक दो हज़ार भर्ती परीक्षा के लिए जेई के पद के लिए आरपीएससी के माध्यम से जारी विज्ञप्ति में असिस्टेंट इंजीनियर के पद हेतु, असिस्टेंट इंजीनियर के पद हेतु इन्होंने जो यहाँ पे मांगी है अनुमति। मनीष शर्मा जी ने राजस्थान लोक सेवा आरपीएससी जो आरएस की वैकेंसी आती है उसमें इन्होंने मांगी है। Sunil Kumar Sharma assistant track machine है, इन्होंने आपके एनटीपीसी के लिए इन्होंने जो है अनुमति मांगी है। और मोनिशा सक्सेना है, ये एसएससी है टीएमसी जेपी, और यहाँ पे इन्होंने राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा जारी विज्ञप्ति पाँच ये आपकी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए इन्होंने अनुमति यहाँ पे मांगी है। इसी तरह तमाम जो लोगों आप देख पा रहे होंगे अलग अलग भर्तियों के लिए उन्होंने यहाँ पे मांगी है। जैसे शकील खान है, इन्होंने ट्रॉली मैन है, इन्होंने मांगी है railway रिक्रूटमेंट बोर्ड द्वारा आयोजित विज्ञापन संख्या सी एन दो दो टेक्नीशियन पद के लिए और छः जो आपका एनटीपीसी इनके लिए इन्होंने अनुमति मांगी है। तो यहाँ पे क्लियरली आपको समझ में आ गया कि आपने जो एप्लीकेशन दी थी उसके आधार पे यहाँ पे एक लेटर जारी किया जाता है, उसमें आपका नाम होता है, कौन से एग्जाम के लिए आपकी अनुमति होती है। अब ये ये लेटर जो होता है एक तरह से होता है कि आपने railway को जो है आपने इन्फॉर्म कर दिया, अभी तक आपने इन्फॉर्म कर दिया, अब आप एग्जाम एग्जाम आराम से दे सकते हो। और जब आपको यहाँ पे डीवी के टाइम पे NOC चाहिए होगी तो आपको डिवीजन से आप NOC ले सकते हैं। लेकिन देखिए इसमें कुछ कंडीशन है, प्रशासनिक कार्य में बाधा उत्पन्न नहीं होनी चाहिए आपके आपके आपकी वजह से। और परीक्षा में उपस्थित होने के लिए स्वयं का अवकाश, आपको खुद का अवकाश यहाँ पे लेना होगा, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हो, है ना। अगर डिपार्टमेंटल एग्जाम होते हैं एलडीसी जीडीसी के, तो उसके लिए तो आपको यहाँ पे छुट्टी मिलती है railway की तरफ से। बाकी अगर जो बाहर के एग्जाम है उनके लिए आपको खुद की छुट्टी लेनी होगी। यदि प्रशासन चाहे तो अनुमति बिना कारण होता है पूर्व सूचना के रद्द भी कर सकता है। ये जो अनुमति है ये ऐसा आपका अधिकार नहीं है, इसको अगर प्रशासन चाहे तो आपके रद्द भी कर सकता है, जनरली रद्द करते नहीं है, बाकी कंडीशन डाली हुई है। यदि कर्मचारी का चयन हो जाता है तो तात्कालिक रिक्तियों के अनुसार ही कार्य, अगर आपका चयन हो जाता है इन भर्तियों में जहाँ आपने अनुमति मांगी है तो आपको जो कार्यमुक्त है वो तात्कालिक रिक्तियाँ रहेगी, हो सकता है उस टाइम मान लो कंडीशन ज़्यादा क्रिटिकल हो, वैकेंसी ज़्यादा खाली हो, तो उस हिसाब से आपको कार्यमुक्त किया जाएगा जब फॉर्म वहाँ पे फिलअप रहेंगी या वैकेंसी अच्छी खासी भरी रहेगी। तो इस हिसाब से सारी कुछ कंडीशन भी है। अब ऐसे कैसे कई सारे लेटर मैं आपको और दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये जो डेट है आपकी, जो डेट आप देख पा रहे होंगे सर आपका, तो इसके अंदर मांगा है नौ दस लोगों ने। तो अभिषेक वर्मा है, ये किरण यादव है, जितेंद्र कुमार रोज है, शकील खान है, इन्होंने भी जो है अलग अलग एग्जाम के लिए, रामधन सैनी है, ये जो है आरपीएससी के माध्यम से जारी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए इन्होंने आवेदन करने की अनुमति चाहिए। तो यहाँ पे अनुमति आपको पहले लेनी होती है। अब सारा कुछ डिटेल से बात करते हैं। देखिए दोस्तों, NOC के लिए BOND किन को देना होगा? NOC के लिए BOND उनको देना होगा जो भाई लोग सेम लेवल में या फिर जो लो लेवल में जा रहा है। जैसे कि कोई स्टेशन मास्टर है और वो चाहता है कि मैं सीसीटीएस का फॉर्म भरूं या फिर सीसीटीसी का फॉर्म भरूं, तो वो जो है अगर इन पोस्टों पर जाता है, बयालीस सौ ग्रेड की वैकेंसी है, अगर आगे भी वो बयालीस सौ ग्रेड की पोस्ट में जाता है या बयालीस सौ से नीचे की कोई अट्ठाईस सौ पोस्ट पर जाता है तो उसको यहाँ पे BOND देना होगा। और अगर बयालीस सौ का बंदा छियालीस सौ की पोस्ट पे जा रहा है तो उसको यहाँ पे कोई भी BOND नहीं देना होगा NOC के तहत। तो यहाँ पे क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा कि BOND किनको देना है, नहीं देना। सेम लेवल के लिए या लो लेवल के लिए आपको BOND भरना पड़ेगा, अपर लेवल के लिए आपको BOND नहीं भरना पड़ेगा। तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियर होती है। अब BOND बात आती है कि BOND की राशि कितनी भरनी पड़ेगी। तो BOND की राशि जो है दोस्तों, आपको आपने जो ट्रेनिंग की थी उसका जो खर्चा होता है वो आपको विद इंटरेस्ट यहाँ पे देना होता है। तो वो जितना भी आप जितने दिन आपकी ट्रेनिंग करिए, जैसे कि जिसकी ट्रेनिंग कम होती है तो उनका BOND की राशि कम होती है, जिनकी ज़्यादा ट्रेनिंग होती है तो उनकी BOND की राशि ज़्यादा होती है। जैसे सी ए और टी ए वालों की जो है, टी ए वालों की जो है दो दो साल की ट्रेनिंग होती थी, तो दो दो साल के जो है पैसे उनको यहाँ पे देने पड़े थे। अभी हाल ही में एक टी ए जो जानकार उन भाई का जो है जे डब्ल्यू में पिछली भर्ती में सिलेक्शन हो गया था, तो उन्होंने यहाँ पे छियालीस बयालीस सौ की वैकेंसी जो छोड़ के और यहाँ पे अट्ठाईस सौ की ग्रेड की वैकेंसी में आए थे। टीए के तहत वो कंट्रोलर के जो पोस्ट पे काम कर रहे थे और जल्दी उनको छियालीस सौ मिलने वाला था, लेकिन उन सबको छोड़ के वो जे डब्ल्यू की पोस्ट उनको मिली थी अट्ठाईस सौ की, उस पर आए थे और उन्हें अपने ट्रेनिंग का सारा खर्चा उनको BOND के रूप में देना पड़ा था। तो ये है यहाँ पे BOND की राशि जितनी भी है अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग यहाँ पे रहती है। NOC जो है दोस्तों, अगर किसी भाई ने अभी तक आवेदन नहीं मांगा एग्जाम के लिए, तो वो अभी भी यहाँ पे आप जो है लिख के दे सकते हैं अपने डिवीज़न को कि हम इस एग्जाम में बैठना चाहते हैं, इसके लिए हम अनुमति चाहते हैं। सारे कुछ चीज़ें हैं और किसी ने नहीं दिया तो आप जरूर दे लें, क्योंकि बाद में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। और डीवी के टाइम में आपके इससे NOC वगैरह मांगी जाएगी, सारी कुछ प्रोसीजर बात की है, क्या कुछ रहेगा। और ऐसी जो भी मैंने आपको लेटर दिखाया, ऐसे लेटर आपके डिवीजन से भी जारी होंगे, उसमें आप चेक कर लीजिएगा कि आपका जो है नाम आया है या नहीं आया। अगर नहीं आया तो आपका जो डीलिंग कलर का उससे आप बात कर सकते हैं कि मैंने जो है NOC चाहिए थी एग्जाम के लिए, तो मेरा नाम इसमें नहीं है, क्यों नहीं है, सारा कुछ ऐसे लेटर अगर किसी ने भी आवेदन दिया है तो उसके लिए ऐसा लेटर यहाँ पे जारी होगा। तो ये थी दोस्तों NOC के रिगार्डिंग लेटेस्ट अपडेट। I hope जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो आपको वीडियो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ में शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.